नमस्कार, मैं हूँ विवेका नंजादव, आप देख रहे हैं दबी अन्वाई न्यूज, सत्क परतिक दबी अन्वाई न्यूज, आज लोजपा के राष्ट्य अद्धक्ष, जिसे आप नौ निर्वाचित राष्ट्य अद्धक्ष कह सकते हैं, राम विलास पासवान के पुत्र सांसर चिडाग पासवान, पटना पहली बार पहुँचे, अद्धक्ष बनने के बाद, कारकरताओं में काफी जोज देखा गया, कारकरताओं ने जोड़दार तरीके से उनका स्वागत किया, और कारकरताओं को उत्साहित करने के लिए चिराग पासवान पुर्व में ही कहा था कि युबाबर को आगे लाया जाएगा, पत्रकारण जब उनसे बात करी जारखंड चुनाओं के बारे में तो उन्होंने अस्पष्ट रूप से भारते जनतापार्टी को धमकाया, और धामकाने के लाजा में उन्होंने कहा कि सीट की अभी तक घोसना नहीं हुई है, लेकिन हमने 6 सीट मांगा है, परस्ताव दे दिया है, लेकिन अब तक ग्रीन सीगनल नहीं मिला, अगर उचित सीट का प्रतिनिधित नहीं दी जाती है और समय पर नहीं कही जाती है, तो मेरे कार करता और मेरे परत्यासी तैयार बैठे हैं जहारखंड में, हर सीट पर मेरे उमिदवार चुनाओ लड़ेंगे और मैं अपने उमिदवार को लड़ाऊंगा, चुकि मेरे कार करता बार बार पूछ रहा हैं और वो लड़ने के लिए और लड़ाने के लिए तैयार हैं, परत्यासी तैयार बैठे हुए हैं कि मैं गोसना करूँ और वो चुनाओ मैदान में कूदे, और ऐसी मेरी मजबूत संगठन है जहारखंड में, उसके बावजूद भारते जनता पार्टी द्वारा सीट सेरिंग का फर्मूला तै नहीं कर रही, जहारखंड में मैं बता दूँ आपको कि लोजपा, भारते जनता पार्टी और आजसू जिसके पड़मूख है सुदेश महतो, इन तीनों की अपनी साजेदारी है, साठगाठ है, बिहार में भी लोजपा एंडिये में है, वहां भी एंडिये में है, लेकिन अब तक सीट सेरिंग का मामला एंडिये में नहीं बन पाया, सुदेश महतो अलग राग अला पड़ा है, लोजपा के चिराग पासवान धमकी दे डाला, अगर एक दू दिन में फैसला नहीं हो जाता, तो लोजपा की ओड से राष्ट अद्यक चिराग पासवान के कथन अनुसार, एक कासी सीथ पर उमिदवार को खड़ा किया जाएगा, और वो चुनाओ लड़ने के लिए उमिदवार बैठे हैं, तयार, कार करता उत्साहित है चुनाओ अपने उमिदवारों को लड़ाने के लिए और मदद करने के लिए कार करता भी बैठे हुए, ऐसा उन्होंने धमकी भड़े लाजे में आज का दिया, अब आगे जो होगा मैं आपको समाचार पहुंचाऊंगा, आप मेरे साथ जुड़े रहें, मेरे वीडियो आ आपको अच्छा लगए तो लाइक करें, सिर करें, कॉमेंट करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को अगर आपने नहीं किया, और मेरे फेस्बूक पेज को लाइक करना ना भूले, धन्यवाद।